bigg boss के घर में Ankita lokhande की एक हरकत पर सभी लोग भड़क रहे हैं कि किस तरह से Ankita कभी विकी को स्लैप कर देती है तो कभी उन्हें लात मारती है तो कभी उन पर चप्पल फेंक देती है। ऐसे में अब Ankita lokhande का एक पुराना इंसिडेंट सोशल मीडिया पर काफी वायरल हो रहा है, जिसमें बताया गया कि कैसे Ankita ने एक बार सुशांत सिंह राजपूत को भी थप्पड़ मार दिया था, वो भी सड़क पर यशराज स्टूडियोज के बाहर। 2013 में एक बड़े मीडिया ने इस रिपोर्ट को छापा था, जिसमें उन्होंने कहा था कि सुशांत सिंह राजपूत जो नए-नए बॉलीवुड इंडस्ट्री में आए थे और टीवी इंडस्ट्री से वो फिल्मों में आ चुके थे, उनकी फिल्म काय पोचे भी रिलीज हो चुकी थी, तभी एक दिन सुशांत सिंह राजपूत यशराज स्टूडियो में थे, वो अपना काम कर रहे थे। Ankita उन्हें कॉल करती है और यशराज स्टूडियो के बाहर बुलाती है। सुशांत सिंह राजपूत यशराज के बाहर Ankita से मिलने के लिए जाते हैं। Ankita इसके बाद सुशांत से उनका फोन मांगती है और फिर सुशांत का फोन चेक करती है। इसके बाद दोनों के बीच बड़ा झगड़ा होता है। Ankita lokhande गुस्से में सुशांत को वापस उनका फोन लौटाती है और फिर thank you कहकर एक थप्पड़ मार देती है। कहा जाता है कि जिस वक्त Ankita lokhande ने सुशांत को स्लैप किया था तब आसपास काफी लोग खड़े थे और काफी लोगों ने ये इंसिडेंट देखा था। इस इंसिडेंट के बाद ही कहते हैं कि दोनों के बीच प्रॉब्लम्स बढ़ने लगी और एक टाइम ऐसा आया जब सुशांत सिंह राजपूत ने Ankita lokhande से ब्रेकअप कर लिया। हालांकि इस इंसिडेंट के बारे में इन दोनों से ही कई बार मीडिया में पूछा गया। जब Ankita lokhande से इस इंसिडेंट के बारे में पूछा गया कि क्या वाकई में उन्होंने यशराज स्टूडियोज के बाहर सुशांत सिंह राजपूत को थप्पड़ मारी थी, तो इस पर Ankita ने कहा था कि ये बात बिल्कुल झूठी है, मैंने कभी भी सुशांत को यशराज स्टूडियो के बाहर थप्पड़ नहीं मारा, मैं सुशांत को कभी थप्पड़ मार ही नहीं सकती। सुशांत सिंह राजपूत से भी इस बारे में पूछा गया था तो उन्होंने कहा था कि वैसे तो मैं बहुत सारी ऐसी हरकतें करता हूं जिस कारण मुझे थप्पड़ पड़नी चाहिए, बट अनफॉर्चुनेटली जैसा आप कह रहे हैं वैसा कुछ भी नहीं हुआ है, हम लोग दोनों ही सॉर्ट आउट हैं और लोग बस मसालेदार गॉसिप चाहते हैं हमारे रिश्ते से। कुछ इस तरह से इन दोनों सेलिब्रिटीज ने रिएक्ट किया था। हालांकि सच्चाई क्या है ये तो नहीं कह सकते हैं, लेकिन अब जब Ankita lokhande को bigg boss के घर में कभी-कभार अब्यूसिव होते हुए देख रहे हैं लोग, तो लोगों ने सोशल मीडिया पर इस खबर को वायरल करके ये प्रूव करने की कोशिश की कि Ankita ने सुशांत के साथ भी यही किया था तो अब विकी के साथ भी यही कर रही है।